हेलो गाईज, स्वागत आप्सका में चैनल भर्ट साब गेमिंग में तो मैं आज आके समने एक और नहीं वीडियो लेके आ गया हूँ आज की ये वीडियो बहुत ज़दा इंट्रेस्टिंग और नॉलिच्फुल होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Top 5 Oldest Things of Free Fire आज की इस वीडियो में मैं आपको Free Fire के बारे में कुछ ऐसी Oldest Things बताने वाला हूँ जिनके बारे में आपने आज दिन तक सुना नहीं होगा भाई लोग जो भी मेरे जैसे बंदे हैं जो की Free Fire को बहुत ही पहले से खेल रहे हैं वो बंदे इन Oldest Things के बारे में जानते होंगे पर भाई लोग जिन बंदों ने Free Fire को अभी नया नया खेलना स्टार्ट किया है वो इन Oldest Things के बारे में नहीं जानते होंगे भाई लोग ये सब जानने के लिए वीडियो में लाट्स तक बने ना ताकि आपसे कोई चीज छूटे ना भाई लोग वीडियो स्टार्ट करने से पहले आगर आप इसे मेरे चैनल पे कोई भी नया है या फिर मेरे वीडियो पहली बार देख रहा है तो सबसे पहले जाके गाई वीडियो को लाइक कर दो उसके बाद लाल करके बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाई बेल आइकन को दो आके से ओल पे सेट कर दो ताकि इन फीचर में जब भी वीडियो डालू मेरी वीडियो को नोटिफिकिशन आपके पास सबसे पहले है जल्दी से आके गाई इन दिनों स्टेप्स को होलो कर दो क्योंकि ये बिल्कुली फ्री है सो भैज लोग जा टाइन फिस्ट करते हुए करते हैं उडियो को स्टार्ट सो घाई सबसे पहले चलते हैं फिफ नंबर की ओल्डेस तिंग्स की तरफ सो भैज लोग हमारी फिफ नंबर की ओल्डेस थिंग है black shirt और guys बहुत ज़्यादा rare angelic pant guys आपने इन दोनों items को बस youtube वीडियोज में देखा होगा क्योंकि guys ये दोनों की दोनों items बहुत ज़्यादा rare है हमारे Indian server में ये जो black shirt है वो इतनी ज़्यादा rare तो नहीं है पर guys ये जो angelic pant है ये हमारे Indian server में बहुत ज़्यादा rare है बांच किया गया था हमारे free fire की game में और तभी guys free fire की first anniversary भी थी इसलिए guys इस shirt को उस time as a login reward दिया गया था जिन बंदों की किस्मत अच्छी थी उन्होंने उस time इस shirt को claim कर लिया पर जिन बंदों की किस्मत उस time खराब थी वो इस shirt को claim नहीं कर पाए जिसके वसे भाई लोग ये shirt आज बहुत ज़्यादा rare है guys अब बात करतें angelic pant की भाई लोग ये pant भी as a login reward मिली थी दूसरे servers में जब भाई लोग free fire की game में अलग-अलग region होते थे guys इंडिया में आज जिन तक ये angelic pant कभी भी नहीं आई है पर जब बांगलादेश का region Singapore server की साथ connect था तब बांगलादेश के players को ये angelic pant game में मिली थी पर आज बांगलादेश का server और इंडिया का server सेम है जिसकी वसे जो भी बांगलादेश की बंदे हैं जो की इंडियान server में खेलते हैं उन्हें तो ये angelic pant मिल गई पर जो इंडियान रीजन वाले बंदे थे उन्हें ये angelic pant कभी नहीं मिली सो गाईज आई होप आपको पता लग गया होगा कभी ये shirt और pant हमारी game में आई थी सो गाईज आब बढ़ते हैं fourth number की old days things की दरफ गाईज हमारी अगली old days thing है gen can pawn ये गाईज free fire के एक बहुत ही पुराना mode है जो की एक डेट साल पहले आया था मैंने खुद गाईज ये mode बहुत ही कम खेला है क्योंकि भाई लोग जितने भी free fire में mode है वो एक बार जाने के बाद वापिस आते हैं return में किसी एक special event ये किसी special दिन के उपर पर गाईज ये mode आज दिन तक कभी भी return में नहीं आया है ये गाईज बहुत ही OP mode होता था इस mode में हमें map में enemies की location पता लग जाती थी जिसकी help से हम enemies के पास जाकर उन्हें easily मार पाते थे और इस mode को खेलने के बाद हमें free fire में special token भी मिलते थे गाईज आप मेंसे जिसकी सीने भी ये mode खेला है मुझे comment करके जुरूर बताना ताकि मुझे पता लग जाए आप मेंसे कौन free fire का एक old player है सो गाईज आप चलते हैं third number की oldest things की तरह गाईज हमारी third number की oldest thing है वो है गाईज legendary glue wall गाईज आपने बहुत सी free fire में glue walls देखी होगी पर गाईज आपने कोई भी attributes वाली glue wall नहीं देखी होगी गाईज ये जो हमारी Halloween glue wall है इसमें guys attributes है इसलिए guys इस glue wall को legendary glue wall कहा जाता है गाईज अबसे वहले मैं आपको इस glue wall के attributes बताता हूँ भाई लोग इस glue wall के attributes है minus cover range, minus cover height और triple climbability ये guys free fire की glossy item है जिसमें triple number का attribute है इस glue wall को जातर बंदे यूज नहीं करते क्योंकि guys इस glue wall का size थोड़ा टेड़ा है और ये छोटी भी है जिससे guys ये अच्छा cover provide नहीं कर पाती पर guys climbing के लिए ये glue wall बहुत ही best है और भाई लोग आप मेंसे किसी के पास भी अगर ये glue wall की skin है तो मुझे आप comment करके जुरूर बताना ताकि मैं समझ जाऊं आप एक old free fire player हो सु guys ये तो होगी मारी third number की oldest thing अब चलते हैं second number की oldest thing की तरह भाई लोग अमारी ugly oldest thing है dragon अगर आप मेरी तरह free fire के एक old player हो तो आपने एक ना एक वार तो इस dragon को ज़रूर देखा होगा भाई लोग dragon free fire की game में एक पहले बहुत ही ओपी चीज होती थी ये game को किसी भी तरीके से effect नहीं करता था गेरीना ने सिर्फ मजे के लिए ही dragon को free fire की game में एड़ किया था भाई लोग अगर आप एक free fire के एक old player हो तो आपकी पुराने यादे ताजा हो गई होगी इस dragon को देखके भाई लोग मैंने तो इस peak वाले tower से बहुत बार dragon के उपर चड़ने की कोशिश की और कौन कौन इस dragon के उपर बैठ पाया भाई लोग ऐसा possible तो है नहीं पर फिर भी आप comment करके जुरूर बताना सो गाईज ये तो थी हमारी second number की oldest thing अब मैं आपको first number की oldest thing बताता हूँ सो भाई लोग चलते हैं first number की oldest thing की तरफ गाईज हमारी first number की oldest thing गया Pat revive गाईज अबसे पहले आप इस clip को ध्यान से देख लो उसके बाद मैं आपको इस clip की reality बताता हूँ गाईज आपने इस clip में देखा कैसे इस clip में एक बंदा मिस्टिरिस त्रीके से डाउन हुआ और Pat Kitty ने उसे revive दिया भाई लोग के कोई भूतिया चीज नहीं है ये सिर्फ एक bug था जब ने ने बर्मोडा रिमास्टर्ड गेम में लाँच हुआ था तब ये glitch या bug गेम में आया था भाई लोग इस glitch में होता ये था हमारा जो teammate था वो हमें map में बहुत दूर दिखाए देता था और पूरे match में ना हमारा teammate हमें दिखाए देता था और ना ही enemies को जिसकी वज़से भाई लोग जब clip में उस बंदे का teammate उसे revive दे रहा था तब ऐसा लग रहा था कि उसे quatt revive दे रहा है भाई लोग इसे हम एक oldest thing तो नहीं कह सकते पर भाई लोग एक बहुत ही interesting चीज़ थी जो मुझे आपको बतानी थी और भाई लोग आप सबने ये notice कियोगा कि हमारे इस channel पे बहुत ज़्यादा कम वीडियो आ रही है जिसका reason है भाई लोग मेरे board exams जब मेरे board exams खतम हो जाएंगे उसके बाद मैं regular वीडियो डालने की कौशिश करूँगा पर भाई लोग उससे पहले कम वीडियो डालने की वज़से मेरा channel dead भी हो सकता है जो भाई लोग प्लीस इस वीडियो को जाद से जादा शेयर करना ताकि मेरा channel dead होने से बच जाए जब लोग इस वीडियो में बस इतना ही पर भाई